अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम Bacterial Genome, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। जीनोम बेसिकली हम कहते हैं जेनेटिक मटेरियल ऑफ bacteria. जो bacteria का जेनेटिक मटेरियल है उसको नाम देते हैं, they are called genome है। मगर जीनोम जिस जगह पर मौजूद होता है उसको नाम देते हैं nucleoid. Nucleoid क्या होता है? ये न्यूक्लियर का रीजन है, bacteria का जो न्यूक्लियर रीजन है उसको कहते हैं nucleoid. बेसिकली nucleoid साइटोप्लाज्म का ही पार्ट है और nucleoid अगर देखा जाए bacteria का वो रीजन है जिसके इर्द गिर्द nuclear membrane नहीं मौजूद, मतलब nuclear membrane के बगैर है, साइटोप्लाज्म का ही पार्ट होता है, न्यूक्लियर रीजन ऑफ bacteria जिसको कहा जाता है they are called nucleoid है। मगर ये सबसे बड़ी पहचान ये कि ये लाइटर होता है, ज़्यादा लाइट होता है एज कंपेयर टू साइटोप्लाज्म। जैसे आपको ये नज़र आ रहा है, ये है बेटा न्यूक्लियर रीजन और ये न्यूक्लियर रीजन को कहते हैं nucleoid, साइटोप्लाज्म का ही पार्ट है, कोई मेम्ब्रेन नहीं इर्द गिर्द मौजूद, और इसके अंदर nucleoid के अंदर आपको नज़र आ रहा है bacteria का क्रोमोसोम नज़र आ रहा है। जो bacteria का क्रोमोसोम है ये large circular double stranded DNA molecule है। <clears throat> जो bacteria का क्रोमोसोम है हम इसकी पहचान क्या देना है, ये लार्ज होता है, circular होता है, ये याद रखना, circular है, डबल स्ट्रैंडेड होता है DNA molecule. और जितने भी bacteria ये haploid है, इनके पास single नंबर ऑफ chromosome होता है नॉर्मली, मगर ये bacteria डिप्लॉइड हो जाते हैं शॉर्ट पीरियड के लिए, कुछ वक्त के लिए, जब bacteria सेल डिवाइड करता है, मतलब बाइनरी फिशन के दौरान शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए ये डिप्लॉइड होगा। वैसे नॉर्मली हर bacteria क्या होता है, haploid होता है। अब bacteria का जो क्रोमोसोम इसका काम क्या है, मतलब bacteria का क्रोमोसोम क्या रोल अदा करता है bacteria के अंदर, ये कंट्रोल करता है ग्रोथ को, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ ऑफ bacteria, ये सारा कंट्रोल करना ग्रोथ को, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को, ये बैक्टीरियल क्रोमोसोम का रोल है। मगर इसी bacteria के अंदर एक ऐसा क्रोमोसोम है जो अजाफी होता है, जिसको कहते हैं extra chromosomal DNA bacteria, they are called plasmid है। इस प्लाज्मिड के अंदर ये जो सर्कल है, ये सर्कल, इस प्लाज्मिड का बड़ा रोल है। इसका रोल ये कि इसके पास जीन होते हैं एंटी एंटीबायोटिक्स के खिलाफ, ड्रग्स के खिलाफ और हैवी मेटल्स के खिलाफ। मतलब ये सारी चीज़ें bacteria को नुकसान नहीं दे सकती क्योंकि इनके खिलाफ जो जीन मौजूद है वो मौजूद है प्लाज्मिड के पास, और प्लाज्मिड क्या है, extra chromosomal DNA of bacteria है, जिसको नाम देते हैं प्लाज्मिड। बड़ा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है कि extra chromosomal DNA bacteria is called plasmid है। अब bacteria और यूकैरियोटिक डीएनए में क्या फ़र्क है? जैसे bacteria प्रोकैरियोट है और यूकैरियोटिक जो डीएनए दोनों में डिफरेंट क्या है। देखिए बेटा, बैक्टीरियल डीएनए circular होता है और यूकैरियोटिक डीएनए लीनियर होता है, मतलब ये स्ट्रेट होता है, आपने देखा भी होगा, जैसे वॉटसन क्रिक मॉडल में आपने डीएनए का स्ट्रक्चर पर डबल हेलिक्स और लीनियर फॉर्म में होता है, डबल हेलिक्स फॉर्म में होता है, ये circular होता है, ठीक है। जो बैक्टीरियल डीएनए है इसके पास इंट्रॉन एब्सेंट होता है, इंट्रॉन नहीं होता है, इंट्रॉन एब्सेंट है, मगर यूकैरियोटिक डीएनए के पास इंट्रॉन होता है। इंट्रॉन क्या है, what is intron? एक ऐसा पार्ट DNA का जो आगे ट्रांसक्राइब नहीं होता, जो आगे उससे मैसेंजर आरएनए नहीं बनता, जो कोड नहीं होता, तो non coding part of DNA को कहते हैं इंट्रॉन। मगर डीएनए का वो पार्ट जिससे आगे मैसेंजर आरएनए बनता है, जिससे जीन्स की आगे कॉपी बनती है, उसको नाम दिया जाता है they are called exon है। तो ये exon coding part of DNA है। ये बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक था जो आपने एज it is ही लिखना होते हैं, इंशाल्लाह आपके नंबर नहीं कटेंगे। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।